इस लेक्शर में बात करने वाले कैविटेशन क्या होता है प्लस बेपर प्रेशर क्या होता है तो चलिए श्रू करते हैं बेपर प्रेशर से जैसे कि हम सभी जानते हैं लिक्विट यानि कि जो बाटर होता है उसके लिए जो बेपर प्रेशर होता है वो होता है 1 atmospheric pressure प्लस जो बेपर में convert होता है वो होता है 100 degree Celsius पर जब उसका pressure 1 atmospheric रहे तब यदि हम उसके pressure को 2 atmospheric कर दें यानि कि pressure जैसे ही बढ़ेगा तो उसका जो boiling point रहेगा वो भी बढ़ जाएगा वो हो जाता है something 120 के लगवाग यानि कि जैसे जैसे pressure बढ़ता जाएगा liquid का उसका boiling point temperature भी बढ़ता जाएगा दूसरी तरफ जैसे जैसे pressure कम होता जाएगा यानि कि उसका boiling point temperature भी कम होने वाला है pressure बढ़ाने पर boiling point temperature बढ़ेगा यानि कि जो उसका vapor में convert होने वाला है वो पेपर प्रेशर बढ़ाने से बड़ेगा और प्रेशर कम करने से कम होगा सेम यही होता है बेपर प्रेशर के केस में देखे अब बेपर प्रेशर होता क्या समझएएए हमाले पास एक कंटेनर है क्लोजD कंटेनर जिसमें की लिक्विट फिल है आँ 1 ATM पर 1 ATM पर में बात काने वाल हो यानि कि बंजीरो 1.325 किलो पास कलपा इतने पर यह फिल है चलिए ठीक है अब मैं क्या करता हूँ इसको गरम करना है श्टार्ट करता हूँ इनिशियल यह 20 डिग्री से इस पर था तो जैसे जैसे बाटर पार्टिकल 100 डिग्री से इस पर पहुँचेंगे उसके बाद को लेटेंट हीट गें करेंगे प्लस उसके बाद बेपर में गनवर्ट हो रहें बेपर में गनवर्ट होने के बाद समाझ जी कुछ पार्टिकल बेपर में गर्मट हो चुक हैं अब ये बेपर पार्टिकल इस सर्फेस पर यानि कि लिक्ट की सर्फेस पर जो प्रेशर एपलाई करने बाले हैं उसको बोलते हैं बेपर प्रेशर बेपर प्रेशर आपको सुन में आ रहा होगा उम्मीद करता हूँ जैसे जैसे हम लिक्विड को बॉइल करते जाएंगे क्योंकि ऊपर तो यह पार्टिकल नहीं जा सकते हैं क्योंकि कंटेनर थोड़ा से खुला रहेगा इसको पेप कर देते हैं पूरी तरह सील्ड गर देते हैं जब उनको sealed कर देंगे तो क्या होगा जो vapor particle बनेगे यानि कि liquid saturated liquid में convert होने के बाद saturated vapor में convert होगा तो वो vapor में convert हो चुका होगा तो उस time पे जो vapor particle रहेंगे वो इस liquid की surface पर कुछ pressure apply कर रहे होंगे वो रहता vapor pressure अब दूसरी मैंने बात की थी जैसा कि अभी मैंने बोला था कि जैसे हम pressure बढ़ाते जाते हैं vapor pressure भी बढ़ता जाता है यानि कि 1 atmosphere pressure पर 100 degree Celsius पर बॉयल होता है बाटर 2 ATM पर 120 पर है ठीक यही होता vapor pressure के case में कैपिटेशन के case में देखें जो 20 degree Celsius पर समझ दीजिए 20 degree Celsius पर जो vapor pressure होता है बाटर के लिए वो होता है 2.5 kPa 20 degree Celsius पर जबकि mercury के लिए 20 degree Celsius पर यह होता है 0.17 kPa यानि कि mercury के लिए 0.17 kPa यानि कि mercury के लिए 0.17 kPa इसलिए जो भी हम instrument यूज करते हैं उन में mercury को यूज करते हैं क्योंकि इसका जो vapor pressure होता वो बहुत ही कम होता है अब देखिए अब paper pressure का कम होना ज्यादा होना और दूसरी बात यह कि absolute pressure होता absolute pressure अब absolute pressure का क्या मतलब होता है अब देखिए समझेजिए यह pressure है P absolute और यहाँ पर P ATM रहता है इसके उपर हम measure करते है P gauge इसके नीचे measure करते है vacuum pressure या फिर उसको बोल सकते है negative gauge pressure देखिए absolute pressure का मतलब क्या रहता है यह pressure को जीरो कर लें तो फिर system में कोई हलचल नहीं रहेगी जबकि atmospheric pressure absolute pressure से हम इसा जादा होता है यानि कि atmospheric pressure अधी negative होता है तो उसको vacuum pressure कहते है positive होता है यानि कि किसी भी चीज को यदि हम atmospheric pressure को base लेने यानि इसको zero मान ले इसको data मान ले तो इसके उपर जो pressure हम measure करने वाले वो होगा gauge pressure यदि इसके नीचे बेजर करें यानि कि negative होने वाला है उसको negative बोल सकते है वैक्यूम बोल सकते है जबकि absolute pressure कभी भी negative नहीं होता तो यह pressure होता है वो absolute pressure होता है देखे जैसा कि मैंने बोला 20 degree celsius पर बार्टर के लिए जो vapor pressure होता है वो होता है 2.5 klo-paskar अब cavitation क्या होता है आपको समझ में हागया होगा vapor pressure अब बात करते हैं दूसरे time cavitation की cavitation होता क्या है समझेजे किसी pipe में liquid flow हो रहा है यानि कि butter flow हो रहा है यदि उस समझेजे हमारे पास एक diverging nozzle है यहाँ पर pressure कम होगा velocity बढ़ती जाएगी ठीक है यदि यहाँ पर P minimum पी minimum आ गया 2.5 क्लो पासकल यहाँ पर P minimum आ गया 2.5 क्लो पासकल हमने कुछ इस तरह का conversion diverging nozzle को बना दिया कि यह converge होते होते हैं यहाँ पर इसका pressure आ गया है जाएगा प्रेशर बढ़ जाएगा और जैसे ही pressure बढ़ जाएगा यानि कि यहाँ पी जो बेपर में convert होए वो उन पर pressure जादा apply करेगा और वो collapse हो जाएगे यानि कि फूट जाएगे जैसे ही फूटेंगे और यह जब फूटते हैं collapse होते हैं तो उस case में क्या होता है यह बहुत ही जादा pressure generate करेंगे उस बज़े से क्या होता है जो metal surface होती है वो erode हो जाती है for example यदि आप clapping कर रहा है थोड़ी देर के लिए आप clapping करेंगे तो आपके हाथ में stress महसूस नहीं होगी यदि आप जादा देर तक क्याइप करते रहेंगे तो आपके हाथ में stress महसूस होने लगती है for example आपका गाल ले लिए थोड़े time तक या धीरे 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 आप करेंगे तो नहीं होगा यह महसूस लेकिन यह longer time के लिए हो जाए और यहाँ पर pressure generate होता है वो यदि cavitation pressure पर आ गया तो ऐसा तो है नहीं थोड़े बहुत time के लिए चलने बाला यह तो एक बार शुरू होगा है तो उसके बाद बंद होने बाला है यह पर एजांपल दीरे दीरे आप मारते रही है यदि longer time के लिए आप मारेंगे तो आपके दर्द होने लगिए stress महसूस होने लगिए same हो जाता है यहाँ पर तो जब यह फूटेंगे तो surface को erode करेंगे यानि की cavity create करेंगे वहाँ पर जो cavity create होगी वही phenomenon कहलाता है cavitation लिए तो क्या होगा यहाँ पर पर प्रेशर जाता नाएगा absolute बात है कि यहाँ पर प्रेशर जाता रहेगा यहाँ से प्रेशर जब converge होता है liquid तो प्रेशर decrease होता जाता है लेकिन diverging के जो प्रेशर आएगा उस प्रेशर में फिर प्रेशर बरना इस्टार्ट होगा यानि कि यहाँ को minimum pressure आएगा तो यहाँ पर vapor particle बन सकते है जब वह diverging section में जाएगे तो प्रेशर उनको ज्यादा महसुस होगा जब प्रेशर जादा महसुस होगा तो उसके बाद वो फूटेंगे जब फूटेंगे तो जब surface रहेगी वो phenomenon इतना आसान नहीं होता और इतना धीरे नहीं होता वो बहुत ठीक खतरनाफ होता है तो यह surface को erode करेगा जिसा कि मैंने आपको example दिया आप समझ जाएंगे तो यह surface को erode करेगा surface erode होगी तो महाँ पर cavity create होगी यही phenomenon कहलाता है cavitation उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा इससे easy language में समझाना साहद possible हो आपको समझ सकता हूँ तो आपको समझ में आ गया होगा यदि आप और भी video देखना चाहते है तो आप चनल पर जा कर देख सकते हैं और यदि और आगे की video देखना चाहते है तो चनल को subscribe भी कर सकते हैं आपको ऐसे ही मज़ेतार वीडियो मिलते रहेंगे बेल आइकन को ज़रूर फ्रेस कर लेना क्योंकि उसकी वज़े से नोटिफिकिशन आते रहेंगे थैंक यू